स्वागत है हिंदी प्रभात के यूट्यूब चैनल में मैं स्रावण कुमार्टिवारी आपको आज प्रमुख पत्र और पत्रिकाओं के विश्य में मैं चर्चा कर रहा हूं आए देखिए कि कौन सी पत्रिकाएं किस सन में और कौन सी लेखक और कहां से प्रकासित हुई थी ह आप उस पर आज चर्चा कर रहे हैं ध्यान से देखिएगा और यह बहुत ही इन्पॉर्टेंट प्रस्ट होते हैं जो अक्सर पूछे जाते हैं तो याद करना तो संभव नहीं है कि आप लोग इतना याद कर पाएंगे लेकिन आपके पास हमेशा देखने के लिए द्वार ब ожид sofort को रहे हैं है तो अलब यह सकते हैं और तो इस आधार पर हम आप लोगों को बता रहे हैं क्योंकि हर जगह उत्तर नहीं पाते हैं बहुत खोजने पर तो मैं बहुत ही खोज करके इससे आप लोगों के सामने प्रस्दित कर रहा हूँँ तौ äए देखिए शुरू करते हैं नंबर एक बंगाल गजट कलकत्ता जनरल एडवाइटाइजर हिक्की गजट 29 जनौरी 1780 यह सब्ताही अंग्रेजी में था संपादक इसके थे जेम्स आगास हिक्की भारत का प्रथम समाचार पत्र पूछे जाते हैं जिसमें प्रथम तो हिंदी में यह अंग्रेजी में तो अंग्रेजी में अगर प्रथम पूछा जा रहा है तो जो बंगाल गजट ह्याँ आफ चलकत्ता जंड एडवाइज़र हिक्की गजट इस नाम से जाना जाता था तो यसी आप जानेंगे लेकिन अगर हिंदी में पूछा जाता है तो हिंदी का प्रथम प्रमुक पत्रिका है उदंट मार्तंड यानि उदंट मार्तंड नाम से जानी जा रही है जिसका प्रकासन 30 मई 1826 को हुआ था और यह साप्ताहिक पत्रिका थी कलकत्ता से प्रकासित होती थी इसके संपादक थे जुगल किसोर पंडित जुगल किसोर सुकल प्रथम हिंदी पत्र यानि इतना ध्यान रखेंगे यह प्रथम हिंदी पत्र क्यों हिंदी पत्र प्रथम है तो ध्यान रखेंगे कि पहले जब की बंगाल का जट प्रारम भुआ था और बाद में यह लेकिन अंग्रेजी मोहने करण उसे नहीं माना जाता है हिंदी में पहला माना जाता है आए तीसरा देखते हैं तो लिखा कि बंग दूत बंग दूत यह 1829 यह सापताहिक थी और कलकत से प्रकासित होती थी संपादक राजा राम मोहन राय थे और का जाता है कि एक साथ चार भासाओं बंगला हिंदी उर्दू अंग्रेजी में छपने वाला पत्र यानि ध्यान रखेंगे बंग दूत में ऐसा पूछा जा सकता है कि बंग दूत कि कितनी भासाओं में प्रकास संपादक राजा शिव प्रसात सितारे हिंद हिंदी प्रदेश से प्रकासि पहला हिंदी समाचार पत्र यानि यह फिर प्रतों ठोस होने उने वाला समाचार पत्र पांचवाज समाचार सुधा वर्षाण 1854 कलकत्ता से प्रकासित संपादक श्याम सुंदर से प्रथम हिंदी दैनिक पत्र यह रोज प्रकासित होने वाले पत्र था जो जिसे ऐसा कहा जा सकता कि प्रिक्षाम पुछा जा सकता प्रथम हिंदी दैनिक पत्र कौन था और किस सन में प्रकासित होता हो तो अठारे सो चोंग नयाद रखेंगे समाचार सुधावरसन और अगला छठवाप्रस्न है छठवाप पत्रिका है जिसका नाम है प्रजाही तैसी अठारसो पच्पन में आगरा से प्रकासित संपादक राजा लक्षमन सिंग और साथमा देखते हैं तो लिखा है तत्व बोधिनी पत्रिका 1865 मासिक बरेली यानि बरेली से प्रकासित होती थी और संपादक हैं गुलाब संकर और आठवा है तो बृतांद बिलास 1860 मासिक जंबू से से प्रकासित होती थी याणि मासिक पत्रिका और जंबू से प्रकासित होती थी विरतान्त विलास याद रखेंगे और नमवा नमबर पर है तो कभी वचंशुधा 15 अगस्ट 1867 dieses taraf याद में जान में जाता है 1873 में बनारब से यह प्रकाशित हुए और शंपादवाटेन्थ हरिश्चन जी हैं और यानि अपुछा जा कि हरिश्चंड की कौन सी दो पत्रिकाएं तो आप बता सकते हैं कि कविवचन सुधा और हरिष्चन मैग जीन या हरिष्चन पत्रिका अगला 111 नंबर पाता है तो बाला बोधिनी यह 1874 में मासिक पत्रिका और इसका संपादन भी बनारश से और इसके भी संपादक भातेंद हरिष्चन केवल महिलाओं के लिए यानि या जो प्रकासित होती थी भातेंद हरिष्चन द्वारा या केवल महिलाओं के लिए प्रकासित होती थी और आगे आ जाते हैं तो सदादर्ष सदादर्ष 1874 सापताही या हपते में एक बार प्रकासित और दिल्ली से इसके संपादक थे लाला श्री निवाजदाज और तेरहवा नमबर देखते तो हिंदी प्रदीफ है 1877 यह मासिक पत्रिका थी जिसको इलाहवा शे यह प्रकासित होती थी संपादक इसके थे बाल कृफ्ट भाट और भारत मित्र चौदावा नमबर पर है भारत मित्र द्यार रखेंगे 1877 में यह भी हफ्ते में एक बार यानि सापताहिक और इसके संपादक बाल मुकुंद गुप्त ध्यान रखेंगे अगला पंद्रहवा नंबर पर ब्राम्हाड जो बहुत ही प्रसिद्ध यानि बहुत प्रसिद्ध अक्तर परिक्षा में यह पूछे जाते हैं ब्राम्हाड पत्रिका के संपादक प्रताप नरायण मिसजी और 1880 में यह प्रारमवी थी यह भी मासिक पत्रिका और कानपुर से प्रकासित होती थी अगला है शुलाह आनंद कादंबिनी 1881 यह भी मासिक पत्रिका है यह मिर्जापुर से प्रकासित होती थी इसके संपादक बदरी नरायन चोदरी प्रेम घन है और 17 भार्देंदू यह पत्रिका का नाम है भार्देंदू 1883 बिंडाबन यानि ये बिंडाबन से प्रकासित होती थी इसके संपादक है राधा चरन गोश्वामी और 18 नम्बर पर देखते हैं तो नाम है द्वन्ड यह मासिक पत्रिका 1883 में प्राड़ंबुई थी प्रकासित होißtी और लाहौर से इसके संपादक हैं अंभी का अदत्व ब्यास जी और उन निसमा देखते हैं तो भार तोदय 1880 कानपुर से प्रकासित संपादक सीता राम सर्मा दूसरा हिंदी दैनिक यानि पहला हिंदी दैनिक कौन था तो आपको मालूम हुआ होगा पहला हिंदी दैनिक समाचार सुधा वर्सार पहला हिंदी दैनिक था और दूसरा हिंदी दैनिक भार तोदय 1880 में कानपुर से प्रकासित हुआ और इसके संपादक सीता राम सर्मा ध्या रखेंगे या दूसरा हिंदी दैनिक है तो आप पूछा जा सकता पहला हिंदी दैनिक समाचार पत्र और या दूसरा हिंदी दैनिक समाचार पत्र दोनों को थोड़ा से ध्यां रखेंगे याद हो जाएगा फिर बीसमा है अख़बारे चुनार जो अठारश चाछट में चुनार से यह प्रकासित हुआ और संपादक इसके बाल मुकुंद अगला है दोसरा कोही नूर उनहीं का दूसरा है कोही नूर जो अठारश तो अठासरी यह लाहौर से प्रकासित हुआ इसके संप्पादक भी beta लमुकुंद उर्दू का पत्र या इनने दों अगबार प्रारंबred किया था जाना रखेंगे अगला 21 समा है नागरी नीरद जो 1893 में सापता ही मिर्जापुर से प्रकासित होने वाला जो संपादक है बद्रिन रायंड चौधरी प्रेम घान और अगला 22 समा है नागरी प्रचाणडी पत्रिका ये बहुत ही प्रसिद्ध पत्रिका है जो 1896 में 13 मासिक है तीन महींने में एक बार निकल नुकलने वाली प्रकासित होने वाली जो 80 से इसके संधाफ़क यानि यह तीन लोग इसके संस्थापक थे और तीन लोग सायोग से प्रकासित होती थी और तेशावा नंबर पर है उपन्यास नाम है पत्रिका का नाम है उपन्यास 1898 में कासि से और यह महीने में एक बार प्रकासित होती थी इसके संपादक है पंडित कि सोरिलाल गोस्वामी और 24 हुआ है जो सरस्वति पत्रिका जो 1900 में यह प्रारम हुई और यह मासिक पत्रिका थी जो इलाहाबाद से प्रारम में कासि से यानि ध्यान रखेंगे यह इलाहाबाद से प्रकासित हो रही थी लेगिन शुरुवात इसका है कासि से हुआ था और संपादक स्याम सुन्दर दास्वय चार अन्या यानि अलगलग समय दिया गया है तो 1999 से 2003 तक महावीर प्रसाद दिवेदी और 1903 से 2020 तक पंदित देवी दत सुकल फिर 1920 से 1947 प्रकासन काल 1900 से 1982 यानि यह तब तक चला है और इसके बाद फिर अग्ला पचीश मह आ जाता ध्यान से देखेंगे तो समझ में आएगा कि प्रसिद्ध ऐसे का जाता कि महाभिर्षाद दिवेदी जी उसके प्रसिद्ध संपादक हैं लेकिन शुरुवात करने वाले श्याम सुन्दरदाश जी और उनके चार अन्य सहयोगी भी रहे हैं उसके साथ फिर दीरे-दीरे क्रम से परि प्रकासित होती थी इसके संपादक हैं देव की नंदन खत्री माधो प्रसाद मिस्ट्र अगला 26 समा पर है तो 26 समा लिखा है समा लोचक 1902 में जैपूर से प्रकासित होने वाला इसके संपादक चंदधर समा गुलेरी और सत्तव समा देखते हैं तो लिखा अब भ्यूदा ह उणिस और साथ में साप्ताहिक यह साप्ता में या Hatte में एक बार प्रकासित होने वाला इया प्रयाक से प्रकासित होता था इसके संपादक है मदन मुहन अ समाल विजी और 28 में इंदू उनिस सो उनिस में यह मासिक पथ्र यांग प्रसाद गुप्त रूप नरायन पांडे जैसंकर प्रसाद की आरंभिक रचनाओं को प्रकासित करने का स्रे यानि इसमें यह यह पत्रिका जो अंभिका प्रसाद गुप्त द्वारा प्रारम किया गया था इसमें रूप नरायन पांडे जैसंकर प्रसाद की आरंभिक रचन पत्रिकां जो 1910-1921 और 1923 तक इंशारम की मासिव पत्रिका के रुप में प्रकासित हुई जो वारानसी से प्रकासित होती थी और संपादक क्रिष्टकांत मालवी और पद्मकांत मालवी लच्मिधर बाचपेई यह इन लोगों के सहयोक्ष यह तीन लोगों के द्वारा यह संपादित होती थी फिर अगला है तीसमा पे प्रताप 1913 में सापता ही और सापता ही कानपूर से प्रकासित होती थी संपादक गणे संकर विद्यार थी बहुत ही प्रसिद्ध यह भी रहे हैं और अगला एक्तिसमा है जो प्रभा नाम से 1931 में मासिक खंडवा कानपूर से यह प्रकासित हुई संपादक कालूराम बालकृफड सर्मा नमीन माखनलाल चतुरवेदी यानि इन तीनों के सहयोक से तीनों लोग इसके संपादक रहे हैं और बत्तिसमा नमबर देखा जाए तो श्री सार्दा 1916 में मासिक पत्रिका और यह जवलपूर से प्रकासित हुई थी इसके संपादक नर्मदा प्रसाज मिस्त्र द्वारिका प्रसाज मिस्त्र साल ग्राम दिवेदी संराचक्थे सेट गोबिन दाफ चायावाद यूग का स्रेश्ट पत्र इसने 1926 में चायावाद संबंदी लेख माला प्रकासित कर चायावाद को सरप्थम मानता प्रदान की यानि इसका चायावाद को स्रयोग देने में सबसे बड़ी भूमिका रही है किसकी स्री स्राजदा पत्रिका की और अगला तैतिसमा पे कर्म वीर जो 1919 म माखलाल चतुरवेदी जी हैं और चौतिसमा नंबर पर देखते हैं तो चांद पत्रिका जो 1920 में यह भी सापताइक पत्रिका है यानि हटे में एक बार प्रकासित होने वाला बाद में मासिक यानि इसे फिर बाद में बदल करके मासिक कर दिया गया था यह प्रयाग से प्र संपादक सायोगी थे यानि सायोगी संपादक कर सकते हैं और 35 में हिंदी नौजीवन जो 1921 में सापताइक पत्रिका थी आहमदाबाद से प्रकासित होती थी संपादक महात्मा गांधी थे याद रखेंगे हिंदी नौजीवन और 36 समन्वय जो 1922 में मासिक पत्रिका गी रूप में प्रकासित हुई कलकत्ता से यह प्रकासित हुई थी माधवनंद के संपादक तो में आरंब बाद में निराला द्वारा संपादन यानि सुरुगात किये थे द्यान रखेंगे सुरुगात किये थे माधवनंद और इसका फिर बाद में देख रेक निराला जी द्वारा प्रारंबुआ और बाद में संपादक निराला जी हुए और सैतिसमा है मादुरी जो 1922 में लखनों से प्रकासित हुई इसके संपादक थे प्रेम चंद याद रखेंगे प्रेम चंद और 28 मत बाला जो 1923 में प्रारम भूरी साप्ताहिक पत्रिका के रूप में जो कलकता से प्रकासित हुई और इसके संपादक थे निराला जी मतलब सुरिकान त्रिपाथी निराला जी और अगला है 49 समा जिसका नाम है बीड़ा 1927 में यह मासिक पत्रिका श्री मध्य भारत हिंदी साहित इंदौर प्रथम संपादक पंडित अभिका प्रसाद वरतमान संपादक बिनायक पांडे त्रिपाथी हिंदी निकालने वाली पत्रिकाओं में सबसे प्राचीन पत्रिका यानि इसमें हिंदी के लेख निकलते थे जो कहा जा रहा है कि यह हिंदी का लेख निकालने में सबसे प्राचीन मानी जाती है और अगला चाली समा विशाल भारत जो 1928 में मासिक पत्रिकाई ग्रूप में प्रारम हुई और यह कलकत्ता से प्रकासित हुई संपादक इसके बनार्सी दास्चतुरवेदी अग्ये सीराम सर्मा यानि तीन लोगों के द्वारा या संपन हुई यानि प्रकासित हो रही थी इसके तीन संपादक थे और एक तालिस देखते हैं तो इसका सुधा यानि सुधा पत्रिका जो 1929 मासिक पत्रिका लखनौं से प् एक शुरिकांति पाथी निलाला दो लोग अलग अलग 42 पर देखते हैं तो हंच पत्रिका जो 1930 में मासिक पत्रिका ग्रूप में प्रकासित हुई और यह बनार्श से प्रकासित हो इसके संपादक थे प्रेम चन्द यानि मुन्सी प्रेम चंद जी और 33 में त्रेमासिक इल चाहवाद का मुख्य पत्र था है कि जागरन 1932 में चाहपताहिक पत्र का है जो बनारे से प्रकासित होती थी इसके प्रेम चंद चाहवाद का घोर समर्थक पत्र था जो जागरण नाम से प्रकासित होता था अगला पैंतालिस पर है भारत जो 1923 में अर्थ सापता ही यानि सप्ता में दो बार निकलने वाला अर्थ सापता ही इलावा से प्रकासित संपादक राहा नंद दुलारे बाजपई थे और 46 देखते हैं तो साहित ती संदेज जो 1937 में मास मासिक यानि महीने में एक बार निकलने वाला आगरा से यह संपादित माने प्रकासित होता था और इसके संपादक थे बाबु गुलाब रहा है तो आए अगला 47 पर तो लिखा है कि रूपाभ 1938 में मासिक पत्रका इसके संपादक सुमित्ता नंद पंत जी थे और 48 पर देख पत्र था जो प्रकासित होता था इसके संपादक धीरेंद बर्मा भार्ति हिंदी परिषत प्रयाक का मुख पत्र था और 49 पर आजाते हैं तो प्रतीक नाम से प्रकासित होने वाला 1947 में दुई मासिक पत्रका थी जो इलहावा से प्रकासित होती थी और संपादक जी थे और पच्चासवा पर देखते हैं तो कल्पना नाम से उन्नीस सो उन्चास में दुई मासिक पत्र का प्रकासित होती थी जो हैदराबाद से प्रकासित होती थी इसके संपादक थे आरेंद्र सर्मा इस प्रकारिया पच्चास तो आपके पत्र पत्रकाएं जो यही complete इत थोड़ा सा इंपॉर्टेंट प्रस्ट जो जो ज्यान प्रकार प्रकार संबंदीत है जो 4-5 उनकी चर्चा कर दे रहे हैं ताकि आप लोगों को समस्या जादा ना हो तो ध्यान रखेंगे कि ज्यान प्रकार भारती साहिति के लिए दिया हुआ है तो ध्यान रखेंगे इसमें साहिति के लिए सर्शेफ्ट पुरषकार है जो 1968 में प्रथम ग्यानपीट पुरषकार सुमित्रानन पंत जी को चितंबरा के लिए प्राप्त हुआ था यानि मिला था और 1972 ने रामधारी सिंग दिनकर को उर्वसी के लिए प्राप्त हु तो कितनी नाओं में कितनी बार इस रचना पर उन्हें ग्यानपीट पुरषकार मिला था और 1981 में महादेवी वर्मा को यामा के लिए ग्यानपीट पुरषकार मिला था 2013 में केदार नासिंग को संपुन साहित के लिए ग्यानपीट पुरषकार मिला इस प्रकार यह पत्र पत्रिकाएं और प्रमुक इंप पुरषकार या जबकि ध्यां रखेंगे ग्यानपीट पुरषकार का शुरुवात 1965 से माना जाता है याद रखेगा कभी कभी परिक्षा अक्सर पूछे जाने वाले बस आज इतना है फिर अगले वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद